Hello everyone, welcome back to my channel GYAN GATE. So जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारी साइनॉप्सिस की सीरीज़ चली हुई थी जो कि अभी कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस किया था मेरा खुद का साइनॉप्सिस जो मैंने बनाया था। आप लोगों ने नहीं देखा तो प्लीज़ कंप्लीट सीरीज़ को देखना हाँ आप, और स्टेप बाय स्टेप चलना। लास्ट वाली वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट थी जिसमें मैंने खुद का साइनॉप्सिस आप लोगों के साथ शेयर किया है, जिसे देखने के बाद आपके जितने भी डाउट हैं सारे सॉल्व हो जाएंगे और आप लोगों को बहुत हेल्प भी होगी अपना साइनॉप्सिस बनाने में। तो प्लीज़ देख लेना एक बार। और आज हम स्टार्ट करते हैं कि प्रोजेक्ट कैसे बनाना है। और एक बात ध्यान में रखना कि प्रोजेक्ट आपको तभी बनाना है जब आपका साइनॉप्सिस अप्रूवल हो जाए, उससे पहले आपका प्रोजेक्ट नहीं बनेगा। लेकिन वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो आपको देखना, सभी को देखना है ये, चाहे आप MBA के फर्स्ट सेम में हो, सेकंड में हो या थर्ड में हो, आपका साइनॉप्सिस अप्रूवल हुआ है नहीं हुआ है, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। बाकी प्रोजेक्ट बनेगा तभी जब आपका साइनॉप्सिस अप्रूवल हो जाएगा। So without wasting any time let's get started. So सबसे पहले आप देखिए कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो तभी बनेगा जब आपके पास आपका साइनॉप्सिस का अप्रूवल लेटर आ जाएगा या फिर आपको मेल पे बताया जाएगा कि आपका जो साइनॉप्सिस है वो अप्रूवल हो चुका है। उसके बाद आपको अपना प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट करना है। सो आप देख सकते हो कि आपका जो प्रोजेक्ट है उसका लेंथ आपको 50 to 60 double space type pages होना चाहिए और अप्रोक्सीमेटली 18,000 वर्ड्स उसमें होने चाहिए। Then उसके बाद अब हम स्टार्ट करते हैं कि बनाना कैसे है। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन लिखना है जो भी आपका टॉपिक है, ठीक है। और जैसे मैंने बताया था कि साइनॉप्सिस में आपको कम कम लिखना है, मतलब इंट्रोडक्शन, ऑब्जेक्टिव, स्कोप ये कम लिखना है, लेकिन प्रोजेक्ट में आपको ज़्यादा लिखना है क्योंकि वो एक तरह का आपका ब्लूप्रिंट था, लेकिन प्रोजेक्ट में आपको अच्छे से ब्रीफ में डिस्क्राइब करना है। तो सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन लिखोगे, उसके बाद रिसर्च मेथोडोलॉजी लिखोगे आप, जैसे कि मैंने आपको साइनॉप्सिस में बताई थी। जो क्वेश्चन आपने लिए हैं, क्वेश्चन आपने फिल करवाई है, वो पेजेस नहीं लगते प्रोजेक्ट में, लेकिन उनका समरी लगता है। तो क्वेश्चन के समरी आपको लगेगी इसमें। उसके बाद आपने क्या क्या टूल एंड टेक्निक्स आपने क्या यूज़ किए हैं, कौन सा डेटा कलेक्शन आपने यूज़ किया है, कौन से स्टैटिस्टिकल टूल आपने यूज़ किए हैं डेटा को कलेक्ट करने में, वो सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे आएंगी। और जब इस सीरीज़ के हम लास्ट वीडियो पे आएंगे तब मैं अपना प्रोजेक्ट भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो पहले आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, आपके टॉपिक का इंट्रोडक्शन लिखना है, आपने जो ऑर्गेनाइजेशन ली है उसका ब्रीफ बैकग्राउंड लिखना है। Then आपको रिसर्च मेथोडोलॉजी में लिखना है जो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आपको रिजल्ट एंड डिस्कशन लिखना है। रिजल्ट और डिस्कशन में आपका डायग्राम्स भी बनते हैं, उसको आप टेबुलर फॉर्म में बना सकते हो, ग्राफिकल फॉर्मेट में बना सकते हो, पाई चार्ट में बना सकते हो। रिजल्ट एंड डिस्कशन में जो क्वेश्चन रेज आपने फिल करवाई ना, उसका आपको समरी लिखना है कि हाँ मेरा इतना सैम्पल साइज इकट्ठा करके ये रिसर्च करके मेरा ये रिजल्ट निकला है, तो आपको ये रिजल्ट एंड डिस्कशन में लिखना है। उसके बाद समरी एंड कंक्लूजन आपको लिखना है कि क्या समरी निकले, क्या कंक्लूजन निकले हैं। उसके बाद आपको रिकमेंडेशन लिखना है कि कहाँ कहाँ से आपने जो डेटा लिया है, कहाँ कहाँ से लिया है। उसके बाद लिमिटेशन क्या क्या आई आपको इस प्रोजेक्ट को बनाने में। Then उसके बाद रेफरेंस और बिब्लियोग्राफी कि आपने कहाँ कहाँ से लिया है, ठीक है। Then उसके बाद आपको अपेंडिक्स, जो क्वेश्चनरीज जो आपने लिया था, जो क्वेश्चनरीज आपने बनाई थी ना आपने क्वेश्चनरीज फिल करवाने के लिए, उसका एक पेज यहाँ पे लास्ट में लगता है। तो ऐसे आपका सारा प्रोजेक्ट बनेगा। ओके, सो आज तो मैंने बस इतना ही बताया कि आप लोगों को अपना प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, और जो पॉइंट्स इसमें गाइडलाइंस में मेंशन है यही आपको आपके प्रोजेक्ट में होने चाहिए, उसके अलावा और कोई पॉइंट्स नहीं होने चाहिए। सो आज मैंने डिस्कस किया कि आपको अपना प्रोजेक्ट कैसे बनाना है। नेक्स्ट वीडियो किसी और टॉपिक पर होगी, लेकिन आपको सीरीज़ वाइज चलना है। ओके, और मैंने बता दिया था कि आपको फ़ॉन्ट टाइम रोमन का यूज़ करना है, बाउंड्री होनी चाहिए आपकी और एक जैसी बाउंड्री होनी चाहिए, ठीक है। और हेडिंग्स का मैंने बताया था आपको 14 to 16 size रखना है। तो बस इतना ही आपको प्रोजेक्ट में करना है। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। If you found this video helpful, please give it a thumbs up, subscribe for more content and share it with your followers MBA students. If you have any question or wants to share experience, feel free to leave a comment below. Thank you for watching and best of luck with your IGNOU MBA project. Until next time, stay curious and keep learning.